Morning my dear students, how are you? बच्चे, आज जो मैं वीडियो बनाने के लिए जा रही हूँ वो मैं कक्षा चार से यानी कि फोर्थ स्टैंडर्ड से बनाने के लिए जा रही हूँ और वो भी आकृति से। बच्चे, आप लोग जब कभी गांव जाते हैं तो गांव घर सब में जैसे होते हैं दादी, नानी, काका, काकी, मतलब कि पूरी फैमिली होती है अपनी। तो आप ध्यान दीजिएगा जब आप कभी गांव जाते हैं तो जब सब सभी एक टोली बना करके या एक झुंड बना करके जैसे कहीं कहीं तालाब में जा रहे हैं नहाने के लिए तो वहाँ पे वो लोग बैठते हैं और तो कुछ नदी के ऊपर ही कुछ दादी नानी लोग गाना बनाती है और उसके इतने सुंदर बोल देती है कि उसे हम वहाँ पे वो लोग गीत भी गाने लगते हैं, जिसे हम बोलते हैं लोक संगीत। जैसे कि कुछ कूटने का काम होता है, जैसे उखली, जिसे उखली में जैसे कि धान कूटते हैं, चावल कूटते हैं या कुछ जाँता लेके कुछ पीसते हैं, काकी नानी लोग, दादी नानी लोग सब मिल करके कुछ पीसने का काम होता है। या कुछ देखिएगा, आप ये भी ध्यान दीजिएगा, बाहर में चादर उदर पसार के कुछ बड़ी उड़ी बनाते हैं, चावल का पापड़ ऊपर बनाते हैं, तो उस टाइम वो लोग कुछ गीत बनाते हैं और इतने अच्छे उसके बोल होते हैं और वो लोग गाना गाते गाते हुए, गाना गाते गा, गाते गाते ही धान कूटते हैं, कुछ पीसते हैं जाता पे और कुछ पापड़ उपड़ बनाते वक्त ही गाते हैं, तो जल्दी से वो काम भी निपट जाता था गाना के साथ साथ, क्योंकि गाना होता था ना तो गाना के साथ साथ काम भी जल्दी हो जाता था और काम में कोई थकान नहीं होता था, सब मिल के करते हैं, तो उसे ही हम लोक संगीत कहते हैं, जिसे हम लोक संगीत कहते हैं। जो गांव घर में जो गाया जाता है अपने से कुछ जोड़ के बना करके अच्छे स्वरों में, अच्छे सुर में, तो उसे ही हम लोक संगीत कहते हैं, जो कि आजकल लुप्त होती जा रही है, आजकल लुप्त हो गई है। लेकिन आजकल तो देखिए, अगर एक तरह से देखा जाए तो आजकल तो शहर बाज़ार में भी लुप्त होते हुए भी लोग इस इसकी धूम मचा रहे हैं, गा करके उसकी पुरानी यादों को मतलब कि ताज़ा कर रहे हैं। और आजकल बड़े बड़े गायक लोग भी लोक संगीत से प्रभावित होते हैं, लोक संगीत गाकर लोगों को रिझाते हैं, लोक संगीत की मान्यता, उसकी मान्य को आगे बढ़ा रहे हैं। तो चलिए आज इसी के ऊपर आधारित हम पढ़ने के लिए जा रहे हैं कि क्या, देखिए चलिए देखते हैं कि हम कौन सा लेसन पढ़ने जा रहे हैं, कौन सी अध्याय, लेकिन इसी के ऊपर आधारित है। हाँ देखिए पाठ तेरह, और बच्चे पाठ तेरह से हम क्या पढ़ेंगे, कहानी का शीर्षक है गीत का कमाल। हम आपको बोले ना कि गीत गा गा करके जो वो लोग काम करते थे तो फटाक से काम भी हो जाता था बड़ी आसानी से, कुछ थकावट भी नहीं होती थी। चलिए इसी के ऊपर हम आज कहानी पढ़ रहे हैं, गीत का कमाल। जो मैं आपको बताई हूँ, जब आप गाँव जाएंगे ना तो वो ध्यान दीजिएगा। एक गांव में एक औरत रहती थी, गांव का ही कहानी है इसलिए हम गांव का ही चर्चा किए हैं। एक गांव में एक औरत रहती थी जो कभी गाती नहीं थी, जो कभी गाती नहीं थी। गांव की सारी औरतें चक्की चलाते हुए, कुएं पर जाते हुए गाती रहती। चक्की चलाते हुए मैं बोली ना, मतलब कोई चक्की चलाते हुए गाते हैं। इससे पहले जो मैं बताई आपको ये कहानी पढ़ने से पहले गाँव घर में जो उखली होता था, उखली में कूटते, जैसे आजकल तो मिक्सी हो गया, आजकल तो कुछ ये सब चीज़ का कुछ ये नहीं रहा, लेकिन उखली में जो धान कूटते थे, चावल कूटते थे, मसाला कूटते थे, उसका जो एक टेस्ट होता था, एक जो खुशबू होती थी, उसकी बात ही अलग है। समझ में आया ना? जैसे कि जाता पे कुछ पीस रहे हैं, उसकी जो सुगंध होती थी, जैसे कोई गेहूँ पीस रहे हैं तो ऐसा एकदम इतनी खुशबूदार उसकी सुगंध होती थी कि पूछिए नहीं। गाँव घर की तो बात ही अलग है। तो चलिए, एक गाँव में एक औरत रहती थी जो कभी नहीं गाती थी। गाँव की सारी औरतें चक्की चलाते हुए या कुएँ पर जाते हुए गाती रहती थी और वह चुप रहती। कौन चुप रहती थी? जिसे गाना गाने के लिए नहीं आता था। गाना तो वह वह भी चाहती थी, पर उसे कोई गीत आता ही नहीं था, तो कैसे गाती? मतलब उसके पास कोई नोट नहीं था, कोई लिरिक्स नहीं था। एक दिन इस औरत ने अपनी पड़ोसन से पूछा, सखी तुम सारा समय गाती कैसे रहती हो? तुमने इतने सारे गीत कहाँ से सीखे? हम्म तो सखी बोली उससे, अरे अरे, उसकी पड़ोसन ने मजाक में कहा, यह तो बहुत आसान है, गाने तो बाज़ार में बिकते हैं बने बनाए, मैं तो जब जब तब लेती रहती हूँ, तुम भी जाकर खरीद लाओ। जैसे गाँव, जैसे बाज़ार में सीडी उडी मिलते हैं ना, उसकी बात वो करने लगी। यह सुनकर औरत बड़ी खुश हुई। कौन खुश हुई? जिसे गाना गाने के लिए नहीं आता था। गाना गाने के लिए आता था पर उसके पास गाना नहीं था। जब उसका पति घर लौटा तो उसने कहा, जल्दी करो, बाजार जाकर मेरे लिए कुछ गीत खरीद कर लाओ। जल्दी करो, बाजार जाकर मेरे लिए कुछ गीत खरीद कर लाओ। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये दोनों आपस में बात कर रही है। जो सखी तुम इतना अच्छा गाती हो, कहाँ से गाना सब लाती हो, ठीक है ना। तो मैंने तो वहाँ गीत बिकते नहीं, हाँ, बाजार जाकर मेरे लिए कुछ गीत खरीद कर लाओ, मैंने तो वहाँ गीत बिकते नहीं देखे, उसके पति ने आश्चर्य से कहा। किसके पति ने आश्चर्य से कहा? जिसको गीत गाने का बहुत शौक है पर उसके पास गीत नहीं है, बोल नहीं है। पर मैं जाकर देखता हूँ, मुझे पाँच रुपये दो, मैं एक बेहतरीन गाना लेकर आता हूँ। वह पैदल पैदल बाजार चला और सबसे पहली दुकान पर जा पहुँचा। वहाँ अनाज बिकता था। उसने दुकानदार की तरफ पैसे बढ़ाए और कहा, एक बढ़िया सा गीत देना भाई। दुकानदार ने मस्करी से, मतलब कि हंस करके, दुकानदार ने मस्करी से अपने बेटे की, बेटे को आंख मारी और कहा, ओहो, मेरे तो सारे गीत बिक गए, ऐसा करो सब्जी वाले के पास देख लो। उसने उसे मजाक बना दिया, क्योंकि कहाँ थे हम, अनाज के दुकान पे गीत थोड़ी ना मिलता है। तो वो बेचारा अनाज के दुकान पे गया, उसे इतना तो समझना चाहिए कि अनाज के दुकान पे गीत नहीं मिलता है। तो फिर अनाज वाले ने तो उसे कमेंट किया कि मेरे तो सारे गीत बिक गए, ऐसा करो सब्जी वाले के पास देख लो। पति सब्जी वाले के पास पहुंचा, गीत तो नहीं है, उसने कहा। सब्जी वाले भी कहा गीत नहीं बिकते हैं यहाँ पे, तो सब्जी बिकते हैं। कपड़े वाले का भी यही हाल था, जौहरी के पास देख लो, उसने सुझाया। और इस तरह वह बेचारा सारी दोपहर एक दुकान से दूसरी दुकान भटकता रहा। देखिए यही वो आदमी है जो अपनी पत्नी के लिए गीत खरीदने के लिए बाज़ार गया तो कभी अनाज के दुकान पे तो कभी सब्ज़ी के दुकान पे तो कभी जौहरी के दुकान पे, पर जौहरी और अनाज और सब्ज़ी के दुकान पे थोड़ी ना गीत गीत मिलेगा। तो ये पूरा भटक रहा है गीत लेने के लिए। इस तरह वह बेचारा सारी दोपहर एक दुकान से दूसरी दुकान भटकता रहा, पर एक भी गीत नहीं खरीद सका। आखिरकार वह दुखी मन से घर की ओर, घर की ओर लौटते, लौटने लगा। किसने दुखी मन से लौटने लगा? वो आदमी। रास्ते में उसे एक बिल खोदता चूहा दिखा। उसने उसके मन में उस, उससे उसके मन में विचार, एक विचार आया। रास्ते में एक बिल खोदता हुआ चूहा दिखा। इससे उसके मन में एक विचार आया, मैं खुद ही एक गीत बना लेता हूँ जिससे यह चूहा होगा, जिसमें यह चूहा होगा। कौन कौन बोला? ये आदमी। जैसे हम लोग गीत बनाते हैं ना, वैसे वो भी सोचा मैं खुद ही एक गीत बना लेता हूँ जिसमें यह चूहा होगा। उसने सोचा और हो गया शुरू। खोदे खरर खरर, ठीक है, खोदे खरर खरर, अपनी इस जगत जुगत से खुश होकर वह गाता हुआ चल पड़ा। क्या गाता हुआ चल पड़ा? खोदे खरर खरर, खोदे खरर खरर, खोदे खरर खरर। आगे उसे एक सांप रेंगता हुआ दिखाई दिया और उसने गीत में जोड़ा, सरके सरर सरर, मतलब खोदे खरर खरर और सरके सरर सरर। और वह गर्व से गाता चला और वो गाते चला, खोदे खरर खरर सरके सरर सरर। इतने में एक, इतने में उसके, उसके एक खरगो, उसे एक खरगोश दिखाई दिया जो झाड़ी के पीछे से झांक रहा था और वह बोल उठा, देखे टगर टगर, देखे टगर मगर, सॉरी, देखे टगर मगर। अब उसका गीत लगभग बन ही गया था। उसने, जब उसने कुछ हिरनों को, जब उसने कुछ हिरनों को कुलांचे भरते देखा तो उसके मुंह से निकला, कूदे डगर डगर। लो, गीत पूरा हो गया था। वह खुशी खुशी गीत गाते हुए घर चल दिया। गांव घर से में जो ऐसे ही गीत बनाए जाते हैं, खुद से बोल बनाए जाते हैं, खुद से आप सोच करके, इमेजिन करके, जैसे नदी के किनारे गए, जैसे कुछ पीस रहे हैं जाता पे उखली में कुछ कूट रहे हैं, तो आप गांव घर की जो लेडीज़ लोग थी ना, दिमाग की बहुत तेज़ थी। जैसे बाहर में कुछ पापड़ बना रहे हैं तो वो लोग खुद से सोच करके, इमेजिन करके गाना बनाते हैं, बोल बनाते हैं। पहले बोल बनाते हैं, फिर बोल बनाते बनाते आप गाना बनाइएगा तो लेकिन उसके लिए तो सोचना पड़ेगा। तो देखिए उसका भी गीत पूरा हो गया, जिसे हम लोक संगीत कहते हैं। खोदे खरर खरर, सरके सरर सरर, देखे टगर मगर, कूदे डगर डगर। घर लौटकर उसने गीत अपनी पत्नी को सुनाया और बोला, बाजार का सबसे महंगा गीत है ये, बाजार का सबसे महंगा गीत है यह। वह बड़ी खुश हुई और उसने तुरंत गाना शुरू कर दिया। उसका पति तो सो गया पर वह गाती रही। वह इतनी खुश थी कि ना कि उस, उसमें, उससे कोई काम, वह इतनी खुश थी कि ना उससे कोई काम होता ना ही नींद आती। अंत में आधी रात के आसपास उसने चक्की पीसना शुरू किया। अंत में आधी रात में, रात के आसपास उसने क्या पीसना किया? चक्की पीसना शुरू किया। साथ ही साथ वह गीत भी गाती चली गई। मैं आपको पहले ही बताई थी ना, गाँव घर की जो लोग लोग होते हैं ना, वो कुछ काम करते करते, जैसे कुछ बनाते बनाते ही वो गीत गाते हैं तो उसे बहुत आनंद आता है और काम भी जल्दी से हो जाता है।
तो चक्की पीसते पीसते वो लेडीज़, वो औरत गाना गाने लगी। उसी समय उसी समय चार चोर चुपके चुपके उस घर की दीवार से, दीवार में सेंग लगा रहे थे, मतलब कि दीवार को काट रहे थे, सेंग लगा रहे थे। उसने उसे गाते सुना, खोदे खरर खरर, खोदे खरर खरर। वे ठिठक गए। कौन ठिठक गया? चोर। चोर जो आधी रात में उसके दीवार को काट रहे थे, सेंग लगा रहे थे। उसने उसे गाते सुना, खोदे खरर खरर, खोदे खरर खरर। वो ठिठक गया। उस चोर को लगा कि शायद वो मुझे देख लिया है, इसलिए वो वैसे गा रही है। कुछ देर बाद जब उन्हें लगा कि सब ठीक है तो वे सेंग में से टक सर सरकते हुए अंदर घुस गए। सेंग को काट करके वो अंदर घुस गए चोर। तभी उस औरत ने गाया, सर के सरर सरर, सर के सरर सरर। चोर हड़बड़ा गया, चोर घबरा गया, हड़बड़ा गया कि भाई इस, ये मुझे ही देख करके शायद वो गाना गा रही है। चोर को शंका हो गया। औरत को कैसे मालूम है कि हम अंदर घुस रहे हैं? जो कि औरत तो अपना गाना गा रही है, उसको नहीं पता है कि वो चोर है, चोर आ गया है अंदर। औरत को कैसे मालूम चला कि हम अंदर घुस गए? घबरा कर वे इधर उधर देखने लगे। दूसरी तरफ औरत गाना गाने में मगन थी। औरत को पता नहीं था कि चोर ने सेंगे लिए, सेंग कर दिया है घर को और वो अंदर में घुस गया है। देखे टगर मगर, देखे टगर मगर। कौन बोल रही है? वो गाना गा रही है, देखे टगर मगर, देखे टगर मगर। बाप रे, उसने ज़रूर देख लिया है। कौन सोच रहा है? चोर सोच रहा है। जो बाप रे, इसने ज़रूर देख लिया है। चोरों ने सोचा अब भागने में ही भलाई है। चोर क्या सोचा? अब भागने में ही भलाई है। इधर वे दीवार कूद कर भाग रहे थे और उधर उस औरत ने आखिरी पंक्ति गाई, कूदे डगर डगर, कूदे डगर डगर। यह सुनकर तो चोर बेतहास, बेतहाशा भागे, क्योंकि चोर को तो लगा कि वो मेरे ऊपर ही गाना, उसको सब पता चल गया कि मैं अंदर घुस गया हूँ, मैं सेंग काट दिया हूँ, मैं कूद गया हूँ, तभी तो वो इस तरह का गाना गा रही है। वे दीवार कूद कर भाग रहे थे, उधर उस औरत ने आखिरी पंक्ति गाई, कूदे डगर डगर, कूदे डगर डगर। यह सुनकर तो चोर बेतहाशा भागे। उन्होंने कसम खाई कि फिर कभी इस घर में चोरी नहीं करेंगे। कौन कसम खाया? वो चोर ने कसम खाई कि फिर कभी इस घर में मैं नहीं आऊँगा, इस घर में मैं चोरी नहीं करूँगा। औरत को जब, औरत को तो पता ही नहीं चला कि उसने गाने, उस गाने में क्या कमाल कर दिखाया, उसके गाने ने क्या कमाल कर दिखाया। वो औरत को तो कुछ नहीं पता था। वो औरत तो उसके पति ने गाना लाया था बाज़ार से बना के रास्ते में, तो वो अपना खूब खुशी खुशी उस गाने को गा रही है। वह तो अनाज ही पीसती रही, वो तो अपना अनाज पीसने में, चक्की में पीसने में लगी है और गाना गा रही है। जब उसका पति जागा तो सुबह ही की सुबह की रोशनी में उसने दीवार में बना छेद देखा। जब उसका पति जागा तो सुबह की रोशनी में दीवार में बना वो छेद देखा। फिर उसने अपने पैरों के निशान फिर उसे पैरों के निशान दिखाई दिए। उसने पूरे घर में ध्यान से देखा, कुछ भी गायब नहीं था। उसका पति पूरे घर को देखा तो कुछ भी गायब नहीं था। उसने अपनी पत्नी से पूछा, कल रात तुम क्या कर रही थी? लगता है हमारे यहाँ कुछ बिन बिन बुलाए मेहमान आए थे। ओह, मुझे तो कुछ पता ही नहीं चला, पत्नी ने कहा। मैं तो रात भर उस गीत का रियाज करती रही जो तुम लाए थे। वाह, वाह, पत्नी ने, पति ने गर्व से कहा, लगता है यह वाकई कमाल का गीत है, उसने चोरों को भगा दिया। किसने भगा दिया चोरों को? वो गीत भगा दिया। वो वो औरत तो एकदम मगन में गीत गा रही थी, उसे तो पता ही नहीं था कि वो चोर आया, सींग डाला, अंदर घुस गया, उसे तो कुछ पता नहीं था। वो तो अपना मगन में गीत गाए जा रही है, गाए जा रही है। उसने चोरों को भगा दिया। उसके गीत ने, उसके गीत में इतना कमाल था, उसके गीत में वाकई में वो गीत इतना कमाल का था। पति ने गर्व से कहा, किसने गर्व से कहा? वाह, पति ने गर्व से कहा, लगता है यह वाकई कमाल का गीत है, उसने चोरों को भगा दिया। औरत मुस्कुरा दी, उसने कहा, कितनी बढ़िया बात है, तुम सचमुच मेरे लिए सबसे अच्छा गीत लाए हो। दोनों ने चाय बनाकर पी और पूरे गाँव को बताने चल दिए कि सही वक्त पर सही गीत गाने से कैसा कमाल होता है। सही वक्त पर सही गीत गाने से कैसा कमाल होता है, वो पूरे गाने को बताई, खुशी खुशी बताई। तो आपको इससे क्या शिक्षा मिली बच्चे? गीत गाने का कमाल जो होता है कि हमें सही समय पर सही चीज़ करने से, सही गीत गाने से वो असर होता है। अब देखिए उसके गीत में कितना कमाल था कि वो तो अपना मगन में गा रही है, उसे नहीं पता था कि चोर अंदर में घुस गया है, लेकिन उस गीत के जो शब्द थे, उस गीत के जो बोल थे, उस चोरों को डरा दिया। चोरों को इसलिए डरा दिया कि उसे लगा कि ये औरत मेरे लिए ही गा रही है, उसको पता चल गया कि मैं अंदर घुस गया हूँ, मैं कूद गया हूँ, ठीक है ना। तो इसीलिए सही समय पर सही काम करना है। थोड़ा शब्दार्थ देख लेते हैं, इसे आप अपने नोटबुक में लिख लीजिएगा। देखिए, आसान मतलब सरल, आश्चर्य मतलब हैरान, बेहतरीन मतलब सबसे अच्छा, जुगल जुगत मतलब प्रयास, गर्व मतलब मतलब जुगत जुगत मतलब प्रयास। वो जुगत करने के लिए बाजार गया था, प्रयास करने के लिए गया था कि गीत मिलेगा तो लेते आऊँगा। गर्व मतलब घमंड, कुलांचे मारना मतलब कूदना, ठिठकना मतलब डरना, रियाज मतलब अभ्यास, जो उसकी पत्नी रात भर गाना गा रही थी। तो देखिए अभी जो हम लोग पढ़े हैं तो उसमें क्या है, औरत को क्या नहीं आता था? औरत को गाना नहीं आता था। औरत को सब कुछ आता था पर उसके पास गाना ही नहीं था जो बेचारी गाना गाएगी, गाना गाने नहीं आता था। चक्की चलाते हुए गाँव की औरतें क्या करती थी? चक्की चलाते हुए गाँव की औरतें क्या करती है? गाना गाती है। औरत ने पड़ोसन से क्या पूछा? जो अभी अभी हम पढ़े थे गाना, आप इतना इतना इतने सारे गाना कहाँ कैसे बनाते हो, कैसे गाते हो, ठीक है। तो बच्चे आप इसे एक एक लाइन पढ़िएगा तो आपको सब समझ में आ जाएगा। जब आप एक एक पंक्तियाँ एक एक लाइन पढ़ेंगे ना तो सब समस्या का ही समाधान हो जाएगा। आप खुद से प्रश्न उत्तर का हल कर सकते हैं। अब देखिए, सही उत्तर पर सही चिन्ह लगाओ। गांव की औरतें गीत गाती थी, चक्की चलाते समय, कुएं पर पानी लेते जाते समय, दोनों समय, सोते समय। देखिए इसमें टेक्स्ट बुक में तो चक्की चलाते समय ही होगा, लेकिन कुएं भरते समय भी लोग गीत गाते हैं, सभी धान कूटते समय भी लोग गीत गाते हैं, जिसे हम लोकगीत कहते हैं। पड़ोसन ने औरत को क्या बताया, गाने बाज़ार में बिकते हैं, गाने मैं स्वयं बनाती हूँ, गाने मेरे पति बनाते हैं, गाना मेरी मम्मी ने मुझे सिखाया, गाने बाज़ार में बिकते हैं। तो ये सब ये सब आप कर लीजिएगा। तो जब ही, जब आप एक एक लाइन पढ़ेंगे ना तो आपको सब कुछ करने के लिए आ जाएगा, समझ, हर प्रश्न का हल आप कर सकते हैं, ठीक है। कहीं पे कोई आपको लगे कि मैम से मुझे पूछना है तो आप फ़ोन करके पूछ सकते हैं कभी भी। धन्यवाद।